Hello everyone, welcome back to my channel. Hope आप सब बहुत अच्छे हो। तो आज एक reading मैं लेकर आई हूँ कि आज रात आपके पर्सन की एनर्जी जो है किस तरीके का रहने वाला है, वो सारा सब कुछ क्लैरिटी के साथ हम लोग चेक करेंगे, ठीक है। सो फीलिंग्स वगैरह यहाँ से चेक करेंगे, कोई एक्शन लेंगे कि नहीं, एक्शन ओरिएंटेड हो रहे कि नहीं, वो आ, क्या कहना चाहते हैं आपसे डीपेस्ट वे में, ठीक है, वो इस डेक से चेक करेंगे और हम लोग चार्म्स भी लेंगे और क्लैरिटी के लिए। सो चलिए शुरू करते हैं। इस वक्त उनका क्या सिचुएशन है देखते हैं, क्या सोच रहे हैं आपको लेकर कैंडल के मदद से, ठीक है। मैं कैंडल को जला लेती हूँ। ओके, सो कैंडल को मैंने जला लिया है। आप लोग आपके पर्सन के बारे में सोचिए। मेरा सेकंड चैनल जो है star tarot guide 1111, karma reading या फिर एडल्ट reading, 18 plus reading के लिए आप लोग देख सकते हो, चेकआउट कर सकते हो। वहाँ पर मैं आप लोगों के लिए प्रेडिक्शन भी बताती हूँ, रेमेडीज़ भी बताती हूँ कि लाइफ में क्या, किस वजह से कौन सी रेमेडीज़ है, job, business, career, family life हो गया, ठीक है, या फिर आपका डिवोर्स केस चल रहा है, या फिर आप लाइफ में सेटल होना चाहते हो, पर्सन कब तक आएगा, ठीक है, सारे के सारे बारे में मैं रेमेडीज़, खुद को कैसे हील करोगे तो मैं देती हूँ। चलो डेफिनेटली चेकआउट कर लेना, मैं कमेंट सेक्शन में लिंक डाल दूंगी। ओके, इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपने ना जैसे उल्टे तरफ मुंह घुमाया हुआ है, ठीक है, और ये पर्सन आपको दूर से बुला रहे कि मेरी तरफ देख लो, ठीक है, और वो भी छुप छुप के। यहाँ पर काफ़ी मून की एनर्जी मुझे गेन हो रही है, ठीक है, मून की ड्रॉप्स गिर रहे हैं। देखो, मुझे लग रहा है कि पर्सन डेफिनेटली चाहते हैं कि आप इनके तरफ मुड़ के देखो। आपने तो जैसे ज़िंदगी के जोनर से इनको बाहर कर दिया है, आप इनकी तरफ और नहीं देख रहे हो, कोई भी एनर्जी आप इन्वेस्ट नहीं करता हुआ नजर आ रहे हो पर्सन को, ठीक है। काफ़ी परेशान है ये सोच सोच के, काफ़ी गुस्से में है, काफ़ी शक है कि आपके लाइफ में कोई और तो नहीं आ गया, आप किसी और पे इंटरेस्ट रखते हो डेफिनेटली इसके कारण, या फिर आपको सोशल मीडिया में पर्सन काफ़ी स्टॉक करते हैं तो देख लिए है किसी के साथ, ठीक है। इन्हें ऐसा लगता है कि हाँ वही सही है, आप किसी और के साथ ही बिजी हो। ओके, हम्म, ये पर्सन ना डेफिनेटली काफ़ी शक की नज़रों से देख रहे हैं आपको, ठीक है। काफ़ी गुस्से में है पर्सन इस वक्त, काफ़ी ईगो काम कर रहा है इनका कि इनको छोड़ के, मतलब इनका रिप्लेसमेंट हो सकता है, ये इस बात को पर्सन कहीं ना कहीं हजम नहीं कर पा रहे। छुप छुप के देख रहे कि इनको भी कोई ना देख ले पर्दे, ठीक है, कि कोई मुझे तो नहीं देख रहा है, पर ये छुप छुप के ना आपको देख ले रहा है। आज ये पर्सन को ऐसा लग रहा है कि आप इनसे बहुत दूर जा चुके हो, ठीक है। आपका एटीट्यूड इनको कुछ इस तरीके का लग रहा है कि डेफिनेटली ऐसा होता है ना कि एक रूड सी खुद के हाथ में पावर ले लेने वाले, ठीक है, कि चलो कोई बात नहीं, तुम अपने रास्ते हम अपने रास्ते, तो इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड स्ट्रेट कट, मतलब इन्हें लग रहा है कि आपकी तरफ आकर ये अगर अप्रोच करेगा भी आपको, ठीक है, तो वो काफ़ी मतलब आ, आप काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड वे में काफ़ी दिल से कम दिमाग से चीज़ों को लेंगे और इस पर्सन को रिजेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा सोच सोच के काफ़ी ना पर्सन में कॉन्फ्लिक्ट है, डरे हुए हैं और डर ये एक्सेप्ट नहीं कर रहे इनको, मतलब ये इगोइस्टिक पर्सन पहले से ही था, ठीक है, और अभी इस सिचुएशन को ये पर्सन एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे, इसलिए ना बहुत गुस्से में है, काफ़ी गुस्से में है। पर इनका मतलब अंदर झांक के देखो तो काफ़ी दुखी, काफ़ी लो, काफ़ी डरा हुआ, ऑब्स्ट्रकल्स, बर्डनसम सिचुएशन फील कर रहे पर्सन, ठीक है। आप तक ये पर्सन पहुंच नहीं पाते हैं, इन्हें कोई रास्ता नहीं मिल पाता है। ओके, डेफिनेटली मैंने ये सिचुएशन, सारा जो सिचुएशन है ना आपको बता दिया। देखो AJRAAT ये पर्सन क्या सोचेंगे, तो मुझे लगता है कि ये सब कुछ जो मतलब चल रहा है ना, इसको सोच सोच के और भी परेशान होंगे, ठीक है, और भी बेचैनी इनमें बढ़ती जाएगी। इनको ऐसा लगेगा कि आपके तरफ आकर कोई झगड़ा वगैरह हो भले ही, पर वो कैजुअल वे में, ठीक है, पर झगड़ा हो, बाता-बाती हो, दो पास्ट की बातें वो दोहराए, आप दस बातें उनको सुना दो, पर उनको आपके मन का बातें जानने की बहुत इच्छाएं होंगी AJRAAT, ठीक है। उनको ऐसा लगेगा कि जो भी है मुझे उनके मन का बात जानना है। तो AJRAAT पर्सन की तरफ से कॉल टेक्स्ट मैसेजेस आपको डेफिनेटली मिल सकते हैं। छः घंटे चार घंटे में हो सकता है, या फिर छः वीक चार वीक आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। दो वीक भी हो सकता है, दो दिन भी हो सकता है, दो घंटे भी हो सकता है। मून की एनर्जी गेन हो रही है तो दो दिन तो हो ही सकता है। टू, नंबर टू इमोशनल है पर्सन, काफी आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, ठीक है। नंबर टू दो घंटे में हो सकता है आप इस reading को देखो, फिर आपके पार्टनर की तरफ से कॉल टेक्स्ट मैसेजेस आपको मिल जाए, या फिर दो दिन दो हफ्ते ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। ये पर्सन काफ़ी एक्शन ओरिएंटेड हो जाएंगे। इनको ऐसा लगेगा कि आपकी तरफ आकर ना इन्हें बात करना है, आपकी तरफ आकर बस एक्शन ले लेना है। मैं ये तो नहीं कहूँगी कि पर्सन ऐसा सोचेंगे कि आ, आ जाएंगे, ठीक है, आपको आकर एकदम से सारा सब कुछ बता देंगे, आ, चलो मैं आ गया, ठीक है, तो रिश्ते को कंटिन्यू करते हैं, चीज़ों को कंटिन्यू करते हैं, अम, मैं तुम्हें शादी मैरिज का प्रपोजल दूंगा या फिर एक स्टेबिलिटी के साथ आगे बढ़ूंगा, ऐसा तो मैं नहीं देख पा रही हूँ। देखो स्टेबल पर्सन जो भी सोचेंगे ना आपको लेकर दिल से सोचेंगे, ठीक है, हार्ट से सोचेंगे। इनके दिल और हार्ट में पर्सन आपको महसूस कर पाते हैं फिलहाल, ठीक है। तो ये पर्सन आपसे आके बस जुड़ना चाहेंगे, आपसे आके बस बात करना चाहेंगे पर्सन, ठीक है। ये जो भी करेंगे ना आपसे दिल से करेंगे, पर धीरे धीरे शायद आप लोगों में रिलेशनशिप ग्रो होता हुआ मुझे नजर आ रहे। पर्सन प्यार से ही आएंगे, दिल से ही आएंगे, पर इनमें पेज की एनर्जी, इमैच्योर्ड एनर्जी है, आते ही सारा सब कुछ सेटल डाउन नहीं हो जाएगा, वक्त लगेगा, टाइम लगेगा, पर पर्सन डेफिनेटली एफर्ट लगाएंगे, ठीक है। कुछ चीज़ें हैं जो पर्सन छुपा रहे हैं और उस टाइम भी आपसे छुपाने के बारे में सोचेंगे AJRAAT को कि आपके पास जाएंगे तो ये करेंगे, वो करेंगे, ये छुपा देंगे, वो छुपा देंगे, कुछ ऐसा वाला आपको दिखाएंगे जो मतलब ऐसा कुछ चेहरा, ऐसा कुछ बातें आपको बताएंगे जिसको सोच के, जिसको सुन के शायद आपको बहुत अच्छा लगे, ठीक है। आपको काफ़ी ज़्यादा मिस करेंगे ये पर्सन ना। डेफिनेटली आपका जो बचपना, आपका जो प्यार वाली भाषा है, आपकी एक्टिविटी, आपका ड्रेसिंग सेंस, आपका चलने का तरीका, बोलने का तरीका, हर चीज़ को हैंडल करने का तरीका, AJRAAT शायद पर्सन और मिस करेंगे इस चीज़ को, ठीक है। आपको प्यार करने का मन करेगा इस पर्सन का, डेफिनेटली काफ़ी मिस करेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि इनके पास कोई पीलो होगा, कोई सॉफ्ट टॉयज होगा, तो उसको प्यार करेंगे पर्सन, ठीक है। इनको किस करेंगे, इनको हग करेंगे, ठीक है, ऐसा लग रहा है मुझे, you know एक चाइल्डिश एनर्जी लग रहा है, पर फिर भी ये पर्सन चाहते हैं आपके साथ कोई इंटीमेट होना, ठीक है, you know ये पर्सन चाहते हैं कि आपके साथ ये डेफिनेटली इंटीमेट हो सके। AJRAAT शायद इसके बारे में और भी सोचेंगे, आपके तरफ आना, ठीक है, आपको आपसे दो प्यार की बातें करना, या फिर ये पर्सन सोचते हैं, इनके मन में है आपको लेकर एक फिजिकल अट्रैक्शन पर्सन तो डेफिनेटली फील करते हैं। इन्हें लगता है कि आपके कंधों पे कोई किस कर, करा जाए या फिर कोई ऐसी जगह पर आपका टच किया जाए जिससे आप एक्साइटेड हो सको। जो होता है ना कि एक, एक ब्रीदिंग, ठीक है, एक, आ, एक मोर्निंग, एक क्लोज आना, एक सारा सब कुछ चीज़ों को मतलब करने देना, या फिर एक एडल्ट्री थॉट जिसे बोलते हैं, ठीक है, एक सेटिस्फेक्शन कि हाँ वो भी आपको सेटिस्फाइड कर रहा है तो उनको देख के लगे कि हाँ आप भी सेटिस्फाइड हो, ठीक है, आपका फेस देख के उनको लगे कि हाँ आप सेटिस्फाइड हो, आपको अच्छा लग रहा है, ठीक है, वो पर्सन आपको छू रहा है, ठीक है। तो ऐसे वाले एनर्जी एडल्ट्री थॉट भी आपके पर्सन के दिल दिमाग में चलते हैं, ठीक है। हालांकि ये बहुत दूर है, उन्हें पता है कि आपके तरफ आने से, सारा सब कुछ ठीक करने से वक्त टाइम लग जाएगा, पर डेफिनेटली पर्सन सोचते हैं और AJRAAT भी ये काफ़ी एक्साइटेड होंगे आपको सोच सोच के। इनको देख के आपको पता नहीं चलेगा, पर जब आपके पास ओपन अप होंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ ये पर्सन कितने रोमांटिक है, ये पर्सन भी कितना प्यार कर सकते हैं, ठीक है।
हो सकता है कुछ व्यूअर्स के लिए आप लोग फिजिकली इंटीमेट हुए हो। ये पर्सन उस चीज़ों को भी काफ़ी रिकॉल करते हैं, बेसिकली आपके प्यार को रिकॉल कर रहे हैं, ठीक है, आपके प्यार को, आपके प्यार को फिर से पाना चाहते हैं। ये आपको देखो, मुझे ऐसा लगता है कि आपके, अ, मतलब ये पर्सन ना आपकी, अ, मतलब प्रेजेंस को मिस कर रहे हैं, ठीक है। जिस तरीके का कड़वाहट आप लोगों के रिश्ते में आ गई है, उस सारा सब कुछ मतलब हटा के ये पर्सन एक बैलेंसिंग वे में आपके तरफ आना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि सारा सब कुछ ठीक हो जाए, ठीक है। ये डेफिनेटली इसके बारे में सोचते हो सकता है कि आपकी कोई फ्रेंड, आपकी कज़न, आपके भाई बहन ऐसा कोई हो जिससे ये कनेक्टेड थे, ठीक है, कितना अच्छा आप लोगों का रिश्ता था, तो वो रिश्ता फिर से वापस पाना चाहे, ठीक है, उसको भी मिस कर रहे कि हाँ कितने फैमिलियर थे, कितने फैमिली से आपके रिश्तों से ये पर्सन भी रिश्ते बना लिए थे, कितने घुल मिल गए थे, ठीक है, अब ऐसा नहीं हो रहा है, काफ़ी दूर चले गए हैं वो लोग ही इस पर्सन को लेकर क्या सोच रहे हैं। तो ऐसा बहुत सारे थॉट्स पर्सन के मन में आते हैं और ये पर्सन आपको काफ़ी मिस करते हैं, आपके बचपना को काफ़ी मिस करते हैं, ठीक है। एक चाइल्डिशनेस आप में था, आप काफ़ी क्यूट, आप काफ़ी ब्यूटीफुल, आप काफ़ी हैंडसम हो, आपका हर अदाए पर्सन को पसंद आ रहा है, ठीक है। ये पर्सन डेफिनेटली जब भी इसके बारे में फैंटेसाइज करते हैं ना, इन्हें ऐसा लगता है कि आपको बस चूम ले, ठीक है, किस कर दे आपको, ठीक है, आके आपको किस कर दे, और कुछ इस तरीके से हो कि ताकि आप भी मना ना कर सको। रात के अंधेरे में हो, ठीक है, आप दोनों एक दूसरे के साथ वक्त बिताओ, टाइम बिताओ। ओके, चलो मैं कैंडल को बुझाती हूँ। ये पर्सन डेफिनेटली चाहते हैं आपके साथ इंटीमेट, इंटीमेसी, ठीक है, एक इमोशनल साइड जो है ना वो फिजिकली वे में पर्सन बदलना चाहते हैं डेफिनेटली। सो मैं यहाँ इसको कर देती हूँ और डेक के मदद से देखेंगे। ओके, सो चलो प्लीज़ universe गाइड करें मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर है उनका क्या फीलिंग्स है मेरे व्यूअर्स के प्रति, क्या LATENIGHT THOUGHTS है, क्या कहना चाहते हैं, क्या रिश्ता ठीक करेंगे। I couldn't let you get close to me. इस पर्सन को पता है कि इन्होंने आपको अपने करीब आने ही नहीं दिया, आप लोग उसी वहीं से बिछड़ गए, वहीं से छूट गए, तो इसका काफ़ी दुख है पर्सन को, ठीक है। Uh, it's time for me to heal now. तो पर्सन का डेफिनेटली हीलिंग चल रहा है। इनका, अ, थर्ड आई चक्रा, इनका हार्ट चक्रा जितना हील हो रहा है ना, पर्सन उतना समझ पा रहे हैं आप लोगों के रिश्ते को।
ठीक है, पहले शायद इतना सीरियसली नहीं लेते थे, पर ये दिल से भी महसूस करते हैं। I left you before you could leave me. तो पर्सन का शायद कोई ब्रेन वॉश करता था, ऐसा भी हो सकता है। इन्हें ऐसा लगता था, देखो आप काफ़ी एटीट्यूड में पर्सन को लग रहे हो इस वक्त, हो सकता है आप हमेशा से ही एटीट्यूड में थे, तो आपको पर्सन को लगता था कि शायद आप इन्हें छोड़ दोगे, या फिर ये पर्सन ऐसा सोचते थे, इनका मेंटल कॉन्फ्लिक्ट काफ़ी रह सकता है, बर्डनसम सिचुएशन रह सकता है, third party situation, married person से डील कर रहे हो, ऐसा भी हो सकता है कि उसको छोड़ के आपकी तरफ आ नहीं पाए, या फिर थर्ड पार्टी सिचुएशन को इन्होंने खुद इन्वॉल्व किया हुआ है, ठीक है, इसके चलते आप लोगों का रिश्ता टूट गया, ठीक है, ये पर्सन आपको छोड़ दिए, ऐसा बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट पर्सन के दिमाग में चलते हैं, ठीक है। और देखते हैं, I replay our conversation over and again. तो जिस टाइम से आप लोग बात करना शुरू किए थे, पर्सन डेफिनेटली उस चीज़ को काफ़ी मिस करते हैं, ठीक है। जिस तरीके से आप लोग मिले थे, शायद हो सकता है कि ये पर्सन का कहीं एंडिंग वगैरह हुआ था और तब ये पर्सन घायल होकर आपसे मिले, तो इनका हार्ट चक्रा ना, इनका हार्ट जो है, इनका ज़िंदगी जो है, इनका मन तन मन होते हैं ना, वो सारा सब कुछ हील हो गया, ठीक है, आपसे मिल के। पर ये पर्सन ना आपको अपने पास रख नहीं सका, आप लोग बिछड़ गए कुछ कहानियों की वजह से, इसलिए पर्सन सारा सब कुछ बहुत ज़्यादा मिस करते हैं, बहुत ज़्यादा कर, याद करते हैं किस तरीके से आप लोग मिले थे, किस तरीके से सब कुछ याद करते, पहले दिन किस तरीके से बात हुआ था, आपका फोटोज़ वगैरह देखना, आपको स्टॉक करना, सब कुछ करते हैं, ठीक है। बॉटम ऑफ द टेक्स्ट से we have I left when I saw you with someone else. तो मैंने क्या कहा, पर्सन को देखो, मुझे ऐसा लगता है कि इनको कोई ब्रेन वॉश करता है। फिलहाल के एनर्जी अगर मैं पढ़ूँ इनका, तो मुझे लगता है कि ये पर्सन सोचते हैं कि देखो आपका कलीग हो सकता है, आपका कोई फ्रेंड हो सकता है, आपका कोई कज़न हो सकता है, ठीक है, कोई बचपन का दोस्त हो सकता है जिसके बारे में पर्सन ना जानता हो, आप उनके साथ घूम रहे हो, फोटोज़ वगैरह डाले हो, तो सोशल मीडिया में काफ़ी आपको चेक किया जा रहा है, ठीक है। तो पर्सन को ऐसा लग रहा है कि आप तो घूम ही रहे हो, ये सही है, आप शायद इनको भूल गए हो, इनके ऊपर आप कोई मायने नहीं रखता ये पर्सन और आपके लिए, ठीक है, ऐसा फिलहाल का सोच है। पर पहले की बात अगर मैं करूँ तो इनका शायद कोई ब्रेन वॉश करता था, किसी के साथ देख लेना, आपको शक करना, हर जगह टोकना, अपने हिसाब से रिश्ते को चलाना, ठीक है, आपके ऊपर थोपना, आपको मतलब आपको हैंडल करना, ठीक है, कि मेरी मानो मेरा मानो, ठीक है, इस तरीके से तो रिश्ता नहीं चल सकता ना। तो ये सारा सब कुछ के बारे में भी पर्सन सोचते हैं कि अगर इसी में हम रह जाएंगे ईगो में, तो कोई भी रिश्ता नहीं चलेगा, कोई भी अपने ज़िंदगी के जोनर से उन्हें बाहर कर देंगे, ठीक है। चलिए चार्म्स वगैरह ले वगैरह ले लेते हैं। प्लीज़ universe गाइड करें मेरे व्यूअर्स के पार्टनर क्या कहना चाहते हैं। ओके, सो म्यूजिक के थ्रू आप लोग जुड़े हुए रह सकते हो, कोई म्यूजिशियन हो सकते हैं आपके पार्टनर, या फिर म्यूजिक के थ्रू आप लोग जुड़े हुए रह सकते हो, ठीक है।
की। तो पर्सन डेफिनेटली ये की को, ये जो की है ना, पर्सन चाहते हैं कि इस की को ओपन अप करे, ठीक है, इनका लॉक ये ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तो पर्सन हर तरीके से लॉक हो सकते हैं, शायद आपने इसे ब्लॉक करके रखा हो, तो पर्सन चाहते हैं कि ये सारा सब कुछ ठीक हो जाए। ये जब भी म्यूज़िक सुनते हैं ना, इतना ज़्यादा फैंटेसाइज करते हैं, इतना ज़्यादा रोमांटिक होते हैं। रोमांटिक कोई भी म्यूज़िक सुनते हैं ना, इन्हें लगता है आपके साथ डांस करे, you know, <laughs> आपके साथ रोमांस करे, बैठ के बातें हो आप लोगों में, ठीक है, एक you know एक मोमेंट क्रिएट हो, आप दोनों एक दूसरे के करीब आओ, प्यार करो, वो सारा सब कुछ पर्सन सोच सोच के खुद को भी एक्साइटेड कर लेता है फिजिकली, ठीक है। टॉर्टोइज यहाँ पर दोनों टाइप के, दोनों टॉर्टोइज है, तो मुझे लग रहा है कि चीज़ें अभी कई हद तक रुकी हुई है, पर आएंगे तो थोड़ा सा वक्त लग रहा है, टाइम लग रहा है, पर्सन को सोचने में टाइम लग गया है, इतना दिन तक तो टाइम लगा ही है, ठीक है। पर डेफिनेटली जब आएंगे ना, स्टेबिलिटी के साथ आएंगे। थोड़ा सा तो रुके हुए हैं अभी, तो नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो, पर डेफिनेटली पर्सन आएंगे, ठीक है, आएंगे, क्योंकि यहाँ पर the horse है, सडनली आ सकते हैं पर्सन, सोच समझ के आएंगे, ठीक है। मैंने क्या कहा, दो घंटे, चार घंटे, छः घंटे में आ सकता है कॉल, फ्रूटफुल रिजल्ट मिलेगा। यहाँ पर फल है, स्टार की तरह चमक रहे हो, शायद आपके लाइफ में कोई स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुआ है इस पर्सन की तरफ से, तो मुझे लगता है कि आप अपने लाइफ में कुछ कर रहे हो, ये पर्सन भी काफ़ी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आप दोनों दोनों को मैनिफेस्ट कर रहे हो। फ्लावरिंग, तो मुझे ऐसा लगता है पर्सन आपको कुछ गिफ्ट करना चाहते हैं, या फिर नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी गेन हो रही है, आपके प्रति काफ़ी अट्रैक्टेड है, काफ़ी अच्छे लगते हो आप इन्हें, एम्प्रेस की तरह देख रहे हैं, हाई रिगार्ड में देख रहे हैं पर्सन आपको। यहाँ पर दोनों टाइप की तितलियाँ हैं, बटरफ्लाई हैं, तो मुझे लगता है कि रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आएगा। Wheel of fortune definitely change आएगा, डेफिनेटली चेंज आएगा आने वाले दिनों में, ठीक है। तो एक दिन में भी, एक घंटे में भी पर्सन आ सकते हैं, ठीक है, आपके लाइफ में। तो यहाँ पर एंजल्स के द्वारा प्रोटेक्टेड है आप लोगों का रिश्ता, दोनों एंजल है तो एंजल के द्वारा प्रोटेक्टेड है आप लोगों का रिश्ता, ठीक है। डिवाइन टाइमिंग में अनफोल्ड होगा सारा सब कुछ। यहाँ पर क्रोकोडाइल है तो अगेन कोई अच्छा खुशियाँ, खुशखबरी आने वाला है, ठीक है, पर्सन की तरफ से। तो सडनली कॉल, टेक्स्ट मैसेजेस आ सकता है, रिसीव हो सकता है, धीरे धीरे बात बने पर आ सकता है, पर्सन आके जुड़ना चाहते हैं आपसे। आज रात ये पर्सन काफ़ी सोचेंगे इसके बारे में, जितना रोमांटिक होंगे, जितना फिजिकली अट्रैक्टेड होंगे, जितना आपको सोचेंगे, आपको ना करीब पाना चाहेंगे पर्सन, ठीक है। सो ये एनर्जी मुझे गेन हुआ। I hope आपको पसंद आए, रेजोनेट हुई है। Don't forget to subscribe my channel and my second channel star tarot guide 1111, उसको भी फॉलो करना मत भूलिएगा। रेगुलर अपडेट्स के लिए, कर्मा और 18 प्लस रीडिंग्स के लिए इस ये, ये चैनल पे आप लोग अपना मनचाहा कोई भी टॉपिक कमेंट सेक्शन में लिखो, मैं उसी के हिसाब से रीडिंग्स वगैरह लाऊंगी, ठीक है।
और फेसबुक में Star tarot 1111, वहाँ भी आप लोग मुझे फॉलो कर देना। वहाँ भी अगर कमेंट सेक्शन में आप लोग बोलते हो कुछ तो मैं उसी के हिसाब से भी वीडियोस वगैरह लाऊंगी, इसलिए दोनों जगह पर मुझे फॉलो करके आप लोग रख देना रेगुलर अपडेट्स के लिए, ठीक है। सो चले आज के लिए इतना ही, bye bye and take care.